तो आज इस वीडियो में जो है हम लोग एक महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करने वाले हैं, सतीश धवन स्पेस सेंटर का एग्ज़ाम डेट के बारे में। आ, कब तक आपका एग्ज़ाम हो सकता है, कब तक होने की पूरी संभावना है और किस प्रकार से प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसे कि हाल ही में अभी रिसेंटली जो है एक दो दिन पहले विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का एग्ज़ाम आया था, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, यानी किस प्रकार से आपके प्रश्न पूछे गए थे और आपका लेवल क्या था, है ना। मैक्सिमम जो है कितने बच्चे कितने प्रश्न जो है सही करके आए हैं, सारा डिटेल बात करने वाले हैं इस पूरी वीडियो में। तो आप वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए और जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, क्योंकि आपको क्या होता है कि सही टाइम पे सही जानकारी नहीं हो पाता है, मिल पाता है ना। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो सही टाइम पे आपको जो है नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा, जिससे आप सही टाइम पे सही जानकारी ले पाएंगे। तो तो देखिए जो सबसे पहले बात कर लेते हैं विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर का, उसका जो पेपर था उसका पेपर इजी तो नहीं कहा जा सकता, बट हार्ड भी नहीं है, एक आप मॉडरेट लेवल का कह सकते हैं। उसका जो टेक्निकल पार्ट था वो इजी था। टेक्निकल पार्ट कुछ प्रश्न इजी थे, कुछ कुछ प्रश्न ऐसे थे जो कि सोचने पे मजबूर कर दिया गया था विद्यार्थी को कि आप आप जो है इसे कैसे सॉल्व करेंगे, है ना। और तकरीबन जो है जैसे कि आप लोग पता होगा कि जो VSSC है तकरीबन जो है सात से आठ या ज़्यादा से ज़्यादा दस प्रश्न जो है नन टैग के पूछ नन टैग का जो है पूछते थे। लेकिन अब की बार क्या हुआ कि तकरीबन आपका बीस से बाईस प्रश्न ऐसे थे जो कि नन टैग से थे और ज़्यादा ज़्यादा जो था न्यूमेरिकल बेस प्रश्न आए थे, जिसमें सबसे बड़ा फैक्टर आपका था मैथ का। यानी कि अगर आप जो विद्यार्थी मैथ को अच्छे से कर लेंगे उसका रिजल्ट होने की पूरी संभावना है, क्योंकि टेक्निकल पार्ट तो सभी करके आए होंगे, क्योंकि टेक्निकल पार्ट में दो चार या दो चार दस प्रश्न ही ऐसे थे जो कि हल्का सा था, मॉडरेट लेवल का था, बाकी बात आप इजी वे में कर सकते थे। जैसे पूछा गया था कि कौन सा गेज के जो है गो और नो सिरा जो एक ही साइड में होता है, तो ये सब इजी लेवल के थे। स्पेंडल का जो पूछ लिया था कि मटेरियल क्या होता है बेंच वाइज का स्पेंडल का, तो ये सब इजी और नॉर्मल प्रश्न होते हैं, तो सभी स्टूडेंट सभी विद्यार्थी जो है कर ले जाते हैं ना। लेकिन सिलेक्शन उसी का होता है कि जो इजी के साथ जो है कठिन प्रश्न को भी कर ले, क्योंकि इजी प्रश्न तो सभी कर लेते हैं। और इसमें आ, सबसे आ, जो बड़ा फैक्टर था वो मैथ का था, क्योंकि काफ़ी विद्यार्थी को मैथ सॉल्व करने में दिक्कत आई और जो फिजिक्स के न्यूमेरिकल थे उसमें भी जो है काफ़ी परेशानी आई है। ये चीज़ मैं पहले से कह रहा था कि अगर आपको इसरो क्रैक करना है तो इसरो को अगर निकालना है तो आपको टेक्निकल के साथ साथ जो है नॉन टेक के पास भी आपको अच्छे करने होंगे, यानी उसको उसमें भी जो है आपको सुधार करने होंगे।
तो आप सबसे पहले क्या कीजिए कि अगर आप सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र का अगर तैयारी कर रहे हैं, अगर आपका एग्जाम है, जैसे कि एग्जाम डेट के बारे में भी बात कर लेते हैं पहले। पहले आपको बता दें कि आपको मतलब आपका तैयारी करने का क्या तरीका होना चाहिए, क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो है भी जो मेरे पास मैसेज, कॉल और कमेंट आए, निराशाजनक है कि सर मैंने मैथ का पार्ट ये छूट गया, ये नहीं कर पाया और काफ़ी दिक्कतों का सामना करना हुआ। तो देखिए, सबसे पहले तो आप मैथ के जितने पार्ट हैं, मैं जितने भी चैप्टर है जो जो इसरो के लिए इम्पोर्टेंट है, फॉर एग्जांपल के तौर पे बात करूँ, आप मेंसुरेशन सबसे पहले अच्छा कर लीजिए। मेंसुरेशन का क्लास भी चल रहा है मेरे चैनल पे, तकरीबन जो है पाँच या छः दिनों दस दिनों से बंद है, तो उसका स्क्वायर और रेक्टेंगल चल रहा था, तो आज से वो भी वीडियो आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ मेरे चैनल पे भी जो है मेंसुरेशन का कर सकते हैं। सारा मैथ का जो है चैप्टर मैं चैप्टर बाय चैप्टर ख़त्म करने की कोशिश करूँगा जब तक कि सतीश धवन की एग्जाम ख़त्म नहीं हो जाते, है ना। तो आप चैनल विजिट करके यहाँ भी क्लास कर सकते हैं, देख सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई टेंशन लेने वाली बात है नहीं। और उसके बाद आपके रेशियो से प्रश्न बनते हैं, एज से प्रश्न बनते हैं और आपके जो है ट्रेंड से प्रश्न बनते हैं, प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। और उसके बाद एक दो प्रश्न जो है एवरेज या और फिर जो है प्रॉफिट एंड लॉस और लॉस और क्या कहते हैं ये आपका जो परसेंटेज से भी देखने को मिले हैं, तो ये है। और बाकी बात आपका ट्रिगो, फिर आपका हाइट एंड डिस्टेंस हो गया, और मेंसुरेशन में जितने भी चैप्टर आ जाते हैं उन सब सारे से प्रश्न बनता है। तो आपको करना क्या है कि टेक्निकल पार्ट के साथ ये भी पार्ट जो है अच्छा करना है, ये इसके बारे में भी जो है आपको डिटेल में जानकारी लेनी होगी, क्योंकि अगर आप ये नहीं करेंगे और तो फिर आपका सिलेक्शन होने वाला है नहीं। तो और साथ में जो है फिजिक्स के जितने भी चैप्टर इसरो के टॉपिक में दिए गए हैं कि जिन जिन चैप्टर से पूछा जाएगा वो सबको सारे को जो है आपको अच्छे से कवर करना होगा। और रही बात सतीश धवन की स्पेस सेंटर की एग्जाम डेट के बारे में, तो इसका एग्जाम डेट जो है इसी महीने के अंत तक में जो है आपको सूचना मिल जाएगा, यानी इसी महीने के अंत तक में जो है डेट का घोषित कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसी महीने में घोषणा हो जाएगा, तो आपको टाइम बहुत कम मिलने वाला है। जैसे सडनली विक्रम साराभाई ने बहुत कम टाइम दिया था, तो ऐसे ही आपको टाइम कम मिलने वाला है। तो आप जो है नॉन टेक पार्ट को जो है अच्छा कर ले, टेक्निकल पार्ट उतना जो है हार्ड आता नहीं है, ठीक है। आप सिंपली अगर अच्छे से तैयारी कर रहे हैं बेसिक बेसिक चीज़ तो आप कर ले जाएंगे उनके प्रश्नों को, तो ज़्यादा दिक्कत होने वाला है नहीं इसमें। आपको नॉन टैग के पार्ट करने हैं, ठीक है। और एग्ज़ाम डेट तो बस अंतिम माह के जो है ये अंतिम माह तक में जो घोषणा हो जाएगा, और तकरीबन आपको अगले महीने की जो है 20 या 22 तारीख जो है इसका एग्जाम भी होने की पूरी संभावना है। तो आप तैयारी में भी लगे रहिए। और जो अभ्यर्थी जो है विक्रम साराभाई का एग्ज़ाम दिए हैं और उनसे लगता है कि वो एग्ज़ाम मैंने मिस कर मिस हो गया और उसका रिजल्ट नहीं होगा, तो आप आपके सामने विकल्प है, आप सतीश धवन का अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि इसमें तो तकरीबन 15 से 20 फिक्स ही है कि नॉन टेक जो है पूछा जाएगा। तो टेक्निकल के साथ साथ आपको नॉन टेक में भी ध्यान देना है, है ना। तो नॉन टेक को भी अच्छा कीजिए, तभी आपका सिलेक्शन होने वाला है। और जानते हैं जैसे कि पता होगा कि कटअप कितना हाई जाता है इसका, अगर एट्टी है तो आज सेवेंटी प्लस स्कोर है तो ही आप जो है मेरिट में आ सकते हैं, आने की संभावना है ना। तो बहुत जो है परिश्रम करना होगा आप लोगों को, क्योंकि अगर इसरो में नौकरी लेना है तो इतना तो करना ही होगा। तो आप क्लास भी कर सकते हैं चैनल पे जो है मैथ के वीडियो जो है बहुत जल्द से सारा जितना है टॉपिक बाय टॉपिक जो है इसरो में जो जो पूछा जाता है, एक भी प्रश्न अगर कहीं से बने हैं कोई चैप्टर से तो उससे भी मैं जो है क्लास देने, उसका भी क्लास देने की मैं कोशिश करूँगा, है ना। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही, यही अपडेट देना था। तब तक के लिए बाय।